हे गाइस, कैसे हो सब लोग? आज से हम नई यूनिट स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है कार्डियोवैस्कुलर physiology, या फिर इसी को हम कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम भी बोलते हैं। मैंने इसके बारे में पोल करा था अपने telegram channel पे कि पहले नर्व मसल physiology करवानी चाहिए या फिर सीवीएस। तो सीवीएस ज्यादा डिमांड में था, इसलिए ये वाली यूनिट हम पहले कवर कर रहे हैं। आगे जा करके हम नर्व मसल physiology भी कवर करेंगे और बाकी जितनी यूनिट्स हैं वो भी मैं कवर कराऊँगा, आपको फिक्र मत करो। अगर तुम नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नीचे सब्सक्राइब का बटन तो दिख ही जाएगा तुमको एकदम सामने, उसको जाकर के टैप करो, सब्सक्राइब करो चैनल को, ताकि जितने लेक्चर्स आते जाएं तुमको मिलते जाएं, एकदम सामने दिख जाएं और तुम अपने यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में अच्छा स्कोर कर पाओ। अगर तुमको कोई पीडीएफ नोट्स चाहिए होते हैं तुम ज्वाइन कर सकते हो मेरा telegram channel, लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और वहां पे जाकर के सारे पीडीएफ नोट्स तुमको फ्री में मैं प्रोवाइड करता हूँ। आज का हम टॉपिक शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है Cardiac Muscle Properties, या फिर इसी को हम बोलते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ Cardiac Muscle। आज हम इनको समझते हैं क्या होती हैं। हम ये जानते हैं कि हमारी बॉडी में तीन टाइप की मसल्स प्रेजेंट होती हैं, skeletal, smooth and cardiac muscle. Skeletal muscle जो होती है वो हमारे वॉलंटरी कंट्रोल में होती है। जैसे मैं अभी ये हाथ हिला रहा हूँ, ये मैं इसको मूव करा रहा हूँ, तो ये जो है मेरे वॉलंटरी कंट्रोल के अंदर है, यानी मैं सोच के कर पा रहा हूँ। ये काम किसका है? ये हमारे स्केलेटल मसल्स का काम है। लेकिन जो मेरा जीआईटी है, जो मेरा गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट है, जिस, जिसमें मैं खाना खाता हूँ, वो जो है वो मेरे कंट्रोल में नहीं है। वो मैं सोच के नहीं कर सकता कि चलो मैंने अभी खाना खा लिया है, मैं इसको अभी इसोफेगस के नीचे ले जाता हूँ, फिर पेट में इसको क्रश करके, इसको पूरा अच्छा मिक्स करके, इसमें सारे एंजाइम डाल करके फिर इसको अगले पार्ट के लिए भेजता हूँ। नहीं, ये काम है हमारी स्मूथ मसल्स का, ये हमारे वॉलंटरी कंट्रोल में नहीं होती, इनको हम इनवॉलंटरी बोलते हैं। क्लियर? अब जो थर्ड टाइप की मसल है हमारी Cardiac Muscle, वो स्पेशली सिर्फ और सिर्फ हमारे हार्ट में प्रेजेंट होती है। कार्डियक मतलब होता है हमारा हार्ट, हम जितने कार्डियक टर्म्स होते हैं वो रिलेट करते हैं हमारे हार्ट से। सो, जो Cardiac Muscles होती हैं वो हमारे हार्ट में प्रेजेंट होती हैं। हमारा हार्ट जो होता है वो अपने आप से धड़कता है, उसको हमारे ब्रेन की जरूरत नहीं होती कि वो उसको इंपल्स भेजे। उसके पास खुद का एक एस ए नोड, जिसको हम साइनो एट्रियल नोड कहते हैं, शॉर्ट फॉर्म एस ए नोड होता है, वो खुद का इंपल्स जनरेट करता है एंड उसी वजह से जो है हमारे हार्ट की मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती हैं और आगे जाकर के वो ब्लड को पंप करती हैं। क्लियर इतना सबको? सो Cardiac Muscles वो मसल हैं जो हमारे हार्ट में प्रेजेंट होती हैं। अब इनकी भी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे एक्साइटेबिलिटी होती है, कॉन्ट्रैक्टिलिटी होती है, कंडक्टिविटी होती है, और एक होती है हमारी ऑटोरिदमिसिटी, यानी ये खुद का इंपल्स बना सकती है। इसको हमारे ब्रेन की जरूरत नहीं होती इंपल्स जनरेट करने के लिए, लेकिन ये कंट्रोल जरूर करता है। हमारा ब्रेन, हमारा जो नर्वस सिस्टम है वो Cardiac Muscles को, हमारा नर्वस सिस्टम, हमारा हार्मोनल सिस्टम इवन जो है Cardiac Muscles को कंट्रोल जरूर करता है, लेकिन उसमें जो इंपल्स जनरेट होती है, जैसे इंपल्स क्या होती है सर ये बताओ जरा। जैसे मान लो आपने किसी गर्म ऑब्जेक्ट पे हाथ रख दिया, दैट इज एन इंपल्स। उसमें क्या होगा, आप उसको पकड़ोगे, आप एकदम से जो अपना हाथ वापस पीछे खींचोगे कि भाई ये तो गर्म है, मैं जल जाऊंगा इसको अगर छुऊंगा, तो ये है हमारा इंपल्स। जो गर्म ऑब्जेक्ट है उसने हमारे नर्वस सिस्टम को एक सिग्नल भेजा कि मैं गर्म ऑब्जेक्ट हूं, अब तुमको देख लो जो करना है। हमारे नर्वस सिस्टम ने क्या करा, उस सिग्नल को डिटेक्ट करा, हमारे ब्रेन तक भेजा और बोला कि अगर मैं इसको देर तक पकड़ के रखूंगा तो यहाँ पे मेरे को डैमेज होगा, इससे अच्छा मैं इसको यहाँ से हटा लेता हूं। ये होता है हमारा इंपल्स। क्लियर? हमारा इंपल्स, और ये था हमारा रिफ्लेक्स एक्शन जिससे हमने हाथ हटाया। इतना क्लियर है आप लोग को? तो आज का हम टॉपिक शुरू करते हैं फाइनली Cardiac Muscle. पहले हम समझते हैं Cardiac Muscle क्या होती है। ये एक specialised type of muscle tissue होता है जो हमारा, अ, कार्डियक, हमारे हार्ट की वॉल्स को बनाता है। Cardiac muscle, so specialised type of muscle tissue that makes up the walls of the heart, हमारे हार्ट की वॉल्स को बनाता है, जैसे मैंने बताया। It is responsible for the contraction and pumping action of the heart, allowing it to circulate blood throughout the body. हमारे हार्ट में जो है ब्लड इकट्ठा होकर आता है जगह-जगह से और फिर वो जो है बॉडी में हमारे डिस्ट्रीब्यूट होता है। That is the action of our heart, that is the function of our heart. Cardiac muscle cells called cardiomyocytes, cardiac muscle cells को जो है हम कार्डियोमायोसाइट्स भी बोलते हैं, आर स्ट्रेटेड इन अपीयरेंस। क्या स्ट्रेटेड अपीयरेंस से क्या मतलब है सर? वो आपकी स्केलेटल मसल जैसे दिखेंगे, मतलब ऐसे स्ट्रेट अपीयरेंस रहती है उनकी। स्मूथ मसल्स की जो होती है थोड़ी ऐसी टेपरिंग सी होती है अपीयरेंस। टेपरिंग मतलब ये पॉइंटेड एंड्स प्रेजेंट होंगे, लेकिन स्केलेटल मसल और Cardiac Muscle जो होती है ऐसे स्ट्रेटेड अपीयरेंस में होती है। ये इनके न्यूक्लियस हैं, इसे बना दे रहा हूँ। सो, यहाँ पे आपको कोई टेपरिंग एंड दिख रहा है सर? ये, ये क्या है? ये, ये टेपरिंग एंड नहीं है, ये पूरी एक मसल है। ये जो है ना, ये पार्ट एक मसल कहलाता है, ये, ये तो ये होता है हमारा स्ट्रेटेड अपीयरेंस और ये होती है हमारी टेपरिंग अपीयरेंस जो हमें स्मूथ मसल में देखने मिलती है। क्लियर है? ये हमारी स्मूथ मसल में हमें देखने मिलती है। Clear? Cardiac muscle cells are called cardiomyocyte, are striated in appearance similar to skeletal muscle. Skeletal muscle जैसी दिखती हैं, लेकिन जो Cardiac Muscle होती है इनकी फंक्शनिंग कैसी होती है? ये फंक्शनिंग में होती है हमारे स्मूथ मसल्स के जैसी। ये हमारी इनवॉलेंट्री होती हैं, Cardiac मसल्स हमारी इनवॉलेंट्री होती हैं, वो स्मूथ मसल जैसा एक्ट करती हैं, लेकिन दिखने में स्केलेटल मसल जैसी होती हैं। क्लियर? ओके। फिर Cardiac मसल्स में एक स्पेशल चीज और होती है जिसको हम कहते हैं इंटरकैलेटेड डिस्क। मान लो दिस, ये हमारा एक Cardiac Muscle है, तो इंटरकैलेटेड डिस्क क्या होती है? ये मसल्स को कनेक्ट करती हैं।
ये हमारे जंक्शंस के जैसे होते हैं, हमने पढ़ा हुआ है जंक्शंस जो होते हैं वो आयंस का पैसेज कराते हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ जंक्शन होते हैं, सिर्फ आयंस का पैसेज कराने के लिए नहीं होते। कुछ ऐसे जंक्शंस होते हैं जो स्टॉप भी कराते हैं, कुछ एक दूसरे को चिपकाते हैं और कुछ जो होते हैं आयंस के एक्सचेंज के लिए होते हैं। सो, जो हमारा इंटरकैलेटेड डिस्क है वो एक टाइप ऑफ जंक्शन है, गैप जंक्शन, जो हमारे आयंस के एक्सचेंज के लिए होते हैं। और इसी वजह से हम आगे जाकर के पढ़ेंगे कि एक हार्ट की प्रॉपर्टी बनती है कॉन्ट्रैक्टिलिटी, कि अगर हार्ट मसल कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, it contracts as a whole और it won't contract. So this is our intercalated disc. These disc contain gap junctions that allow for direct electrical coupling between adjacent cells. आजू-बाजू के जो सेल होते हैं उनके बीच में आयन का एक्सचेंज कराने के लिए इंटरकैलेटेड डिस्क रिस्पॉन्सिबल होती है। This arrangement facilitates the coordinated contraction of the entire heart. अगर इंटरकैलेटेड डिस्क प्रेजेंट नहीं होंगी तो हमारा heart as a whole contract नहीं कर पाएगा। क्लियर? ये है हमारा स्केलेटल मसल, आपको यहाँ पे देखने मिल रहा होगा एक स्ट्रेटेड अपीयरेंस है, एकदम सीधी सीधी लाइंस जैसी हैं। और सिमिलरली अपीयरेंस में हमारे Cardiac Muscles भी हैं जो एकदम सीधी सीधी लाइन जैसी हैं। इस फोटो में आपको इतना क्लियर नहीं हो पा रहा होगा, लेकिन जब आप अपने एनाटॉमी के प्रैक्टिकल में जाओगे, जब हिस्टोलॉजी स्लाइड्स देखोगे, वहां पे आपको तीनों टाइप की मसल्स दिखाई जाएंगी, तब आप जो है क्लियर कट डिफरेंस वहां पे कर पाओगे कि हाँ ये Cardiac Muscle है, ये स्केलेटल मसल है, और एक जो होती है स्मूथ मसल होती है, उसकी भी हमें स्लाइड दिखाई जाएगी। क्लियर? सो, अब हम पढ़ते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ Cardiac Muscle की Cardiac Muscle की प्रॉपर्टीज क्या होती है। मैंने आपको स्टार्टिंग में कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज गिनवाई थी? चार। एक होती है एक्साइटेबिलिटी, एक होती है कंडक्टिविटी, एक होती है कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी और एक होती है ऑटोरिथमिसिटी। ये सारी प्रॉपर्टीज जो है एक दूसरे से डिफरेंट होती हैं और इनका एक अपना सिग्निफिकेंस होता है। आज अभी हम इसको समझते हैं। चलिए, सो, जो पहली प्रॉपर्टी हम डिस्कस करने वाले हैं वो है हमारी एक्साइटेबिलिटी। एक्साइटेबिलिटी क्या होती है इसको ऐसे समझते हैं, जैसे कि मैंने एक गर्म ऑब्जेक्ट पे हाथ रखा था अभी, ठीक है सर। अब उसके अगेंस्ट अगर मेरे बॉडी में कोई एक्शन पोटेंशियल, एक्शन पोटेंशियल यानी जो हमारे आयंस होते हैं उनका एक्सचेंज होना शुरू हो जाए, सिंपल भाषा में अभी आपको समझाऊंगा, नर्वस सिस्टम आगे जाकर के पढ़ेंगे, उसमें हम पूरा डिटेल लेंगे। सो, अगर मेरे बॉडी में उसके अगेंस्ट एक जो इंपल्स आया है उसको रिसीव करने के बाद कोई रिस्पॉन्स जनरेट होता है, जैसे कोई आयंस का एक्सचेंज हो रहा हो या फिर कुछ और मैं रिस्पॉन्ड कर रहा हूँ किसी वे में, तो इस चीज को हम जो है एक्साइटेबिलिटी कहते हैं। एक्साइटेबिलिटी ये तो था स्केलेटल मसल का एग्जांपल, लेकिन हार्ट में क्या होता है सर? हार्ट में ऐसा होता है जो हमारा एसए नोड है, एसए नोड जो है इंपल्स प्रोवाइड करता है, हमने अभी पढ़ा। तो इंपल्स जो उसको मिलता है Cardiac Muscle को, उसके अगेंस्ट जब उसका आयन एक्सचेंज शुरू हो जाता है, that is our excitability. The ion exchange which start due to the impulse received और by the impulse generated by SA node is the fun, it is a fundamental property of our cardiac muscle. हमारे Cardiac Muscle की एक फंडामेंटल प्रॉपर्टी होती है। Clear? So excitability is also known as irritability is indeed a fundamental property of cardiac muscle. Cardiac muscle में ये प्रेजेंट होगी ही। Excitability is defined as the ability of a living tissue to give response to a stimulus. कि किसी, किसी स्टिमुलस या फिर किसी इंपल्स के अगेंस्ट जो हम रिस्पॉन्स जनरेट करते हैं उसी चीज को हम जो है एक्साइटेबिलिटी कहते हैं। Clear? Cardiac excitability can be altered by various factors like ions and hormones. Ions में कौन-कौन से आयंस होते हैं? आयंस में होते हैं हमारे सर, एक होता है sodium, sorry sodium, potassium and एक होता है हमारा कैल्शियम आयन। कैल्शियम आयन भी जो है हमारे हार्ट की एक्साइटेबिलिटी में बहुत ही एक मेजर रोल प्ले करता है। ये वाला जो ग्राफ देख पा रहे हो आप, ये Cardiac Muscle एक्साइटेबिलिटी का है। इसमें जैसे आपको एक ये पीक दिख रही होगी, मतलब ये जो है यहाँ पे जो है डीपोलराइजेशन हो रहा है हमारे Cardiac Muscle का। फिर यहाँ पे हमको एक छोटा सा रिपोलराइजेशन देखने मिलता है। डीपोलराइजेशन रिपोलराइजेशन क्या होता है अभी इसको थोड़ा हम डिटेल में समझेंगे। बाकी मेन जो है टॉपिक ये होता है हमारे नर्व मसल टिश्यू का, नर्व मसल physiology का। देन जो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं क्या कि सर यहाँ पे जो है ये एकदम से पूरी रिपोलराइज वापस नहीं हो गई है, ये थोड़े टाइम के लिए जो है ऐसे डिले कर रही है, जैसे कोई सीधी आ रही हो वेव, ऐसा लग रहा है। इसी चीज को हम कहते हैं प्लेटो फेज। क्या कहते हैं इसको हम? प्लेटो फेज। सो यहाँ पे हमें Cardiac Muscle में जो है प्लेटो फेज भी देखने मिलता है एंड देन उसके बाद जो है हमको वापस से रिपोलराइजेशन देखने मिलता है and the cardiac muscle goes back to its normal polarity. Clear? इसी का जो है हम दूसरा केस देखते हैं, क्या जो हमारा स्केलेटल मसल होती है उसमें मान लो ये मेरी वाई एक्सिस, ये हमारी एक्स एक्सिस, जो स्केलेटल मसल होती है उसमें हमें ग्राफ जो है इस टाइप का देखने मिलता है। क्लियर? इसमें हमारा डीपोलराइजेशन होता है, एक पीक आता है एंड देन इट इज वापस रिपोलराइज हो जाती है। लेकिन Cardiac Muscle में हमने अभी क्या देखा, Cardiac Muscle हमने देखा कि उसमें पहले चलो नॉर्मल अपनी पोलैरिटी पे है, फिर शूट करी एकदम से, फिर रिपोलराइज हो रही है, वापस सीधी हुई एंड देन अगेन जो है रिपोलराइजेशन होता है। इसमें दो बार रिपोलराइजेशन हमें देखने मिलता है, लेकिन जो हम हमारी कार्डियक जो हमारी स्केलेटल मसल होती है उसमें हमें सिर्फ एक बार ही रिपोलराइजेशन देखने मिलता है। इसका रीजन क्या है इसको अभी हम समझेंगे। क्लियर?
ओके, सो आयंस कौन कौन से बताया मैंने? आयंस थे हमारे सोडियम, पोटेशियम एंड कैल्शियम। सबसे ज्यादा जो है इसमें अभी मेन सिग्निफिकेंस हमारा आएगा कैल्शियम आयन का। प्लेटू फेज के लिए कैल्शियम आयन जो है रिस्पॉन्सिबल होता है। Clear? Okay. And hormones, hormone कौन कौन से हमने पढ़ा हुआ है? एक होता है एड्रेनलिन नाम का हार्मोन, एड्रेनलिन नाम का हार्मोन होता है। एक होता है नॉर एड्रेनलिन होता है। तो ये वाले हार्मोन्स जो होते हैं इनको कैटेकोलामीन्स कहते हैं। ये हमारे हार्ट के एक्साइटेबिलिटी को ऑल्टर करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। क्लियर? और सबसे ज्यादा मतलब जो हमने ये कहा है कि इंपल्स जो है, जो हमारा इंपल्स होता है, स्टिमुलस होता है, वो Cardiac Muscle खुद बनाती है बाय द एसए नोड, लेकिन कंट्रोल जो होता है हमारा सीएनएस जरूर करता है इस चीज को। एंड उसमें भी सीएनएस में भी हमारा ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम पार्ट, जैसे क्या होता है हमारा जो, अ, नर्वस सिस्टम है उसके भी दो पार्ट होते हैं। एक होता है हमारा central nervous system and peripheral nervous system. ये तो हमारा लोकेशन के बेस पे हो गया, लेकिन जो फंक्शन के बेस पे होता है, एक होता है हमारा, ये हमारा नर्वस सिस्टम मैं लिख देता हूं, इसमें एक होता है हमारा somatic nervous system. Somatic nervous system से ये मतलब है कि इस पार्ट को, ये पार्ट जो है हमारे वॉलेंट्री कंट्रोल के अंडर होता है, जैसे कि हमारी स्केलेटल मसल्स, ये हमारे वॉलेंट्री कंट्रोल के अंडर है and the nerve supplying it categorize as somatic nervous system. Okay, next जो हमारा दूसरा पार्ट होता है वो होता है autonomic, autonomic nervous system. Autonomic nervous system जो होता है वो पार्ट हमारे नर्वस सिस्टम का होता है जो हमारे वॉलेंट्री कंट्रोल से बाहर है, जो हमारे जैसे स्मूथ मसल या Cardiac Muscle को सप्लाई करता है, ऐसा पार्ट जो होता है वो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के अंडर आता है। अब ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के भी जो है दो पार्ट होते हैं, एक होता है sympathetic system, sympathetic nervous system, और सेकंड होता है पैरासिम्पैथेटिक, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। क्लियर? सो ये हमारे on the base of functioning, ये हमारे फंक्शनिंग के बेस पे हम कैटेगराइज कैसे करते हैं हमारे नर्वस सिस्टम को, वो है। सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जनरली हम कहते हैं कि वो एक्साइटेटरी होता है नेचर में, वो जो हमारा इंपल्स जो हमारा रिस्पॉन्स होता है उसको और बढ़ा चढ़ा करके करता है। जैसे कुछ लोग होते हैं किसी बात को बढ़ा चढ़ा करके बोलते हैं, that is our sympathetic system, वो हमारे रिस्पॉन्स को और ज्यादा बढ़ाता है। पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम इसी का अपोजिट है कि वो जो हमारा रिस्पॉन्स जनरेट हुआ है उसको डिप्रेस करने की कोशिश करता है, उसको दबाता है। क्लियर? उसको कम करेगा, हमारे रिस्पॉन्स को कम करेगा। क्लियर? वापस आते हैं हम। So and most importantly the state of autonomic activity, यानी हमारा autonomic system, that is sympathetic and parasympathetic tones, sympathetic system and parasympathetic system. Clear है? ओके। सिंपैथेटिक स्टिमुलेशन क्या करेगा? ये पॉजिटिव बैथमोट्रोपिक होता है, यानी कि एक्साइटेबिलिटी को इंक्रीज करेगा। एंड जो हमारा सेकंड होता है पैरासिम्पैथेटिक स्टिमुलेशन, वो क्या करेगा? वो नेगेटिव बैथमोट्रोपिक होता है, यानी कि वो एक्साइटेबिलिटी को डिक्रीज करेगा। क्लियर? रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल, जब हमारी Cardiac Muscle ले लो या फिर स्केलेटल मसल ले लो, जो हमारा न्यूरॉन होता है उसको ले लो, तो ये सारी चीजें जब उनके अंदर कोई एक्टिविटी नहीं हो रही है, जब वो कोई रिस्पॉन्स जनरेट नहीं कर रही है, तब वो होती है हमारे एक रेस्टिंग स्टेट में। इसी को हम कहते हैं रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल। क्या होता है इसमें, जो हमारे पॉजिटिव आयंस होते हैं वो बाहर की साइड ज्यादा एक्यूमुलेट होते हैं। ये हमारा मान लो कि एक या तो स्केलेटल मसल है या तो न्यूरॉन है, कुछ भी इसको समझ लो आप। तो इसमें क्या होता है, बाहर की साइड पॉजिटिव आयंस ज्यादा एक्यूमुलेट होते हैं as compare to negative ions, and अंदर की साइड नेगेटिव आयंस ज्यादा एक्यूमुलेटेड होते हैं as compare to positive ions. इसी, इसी स्टेट को हम बोलते हैं resting membrane potential. Resting membrane potential, इसी को हम जो है रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे कोई अभी एक्टिविटी नहीं हो रही है। जब मैं इसके ऊपर एक इंपल्स डाल दूं, एक स्टिमुलस डाल दूं, तो क्या होगा, ये जो है अपने रेस्टिंग स्टेट से एक्शन स्टेट में आ, आ जाएगी और उसको मैं बोलूंगा एक्शन पोटेंशियल। उस चीज को मैं बोलूंगा एक्शन पोटेंशियल। और क्यों? क्योंकि वहां पे अब वर्क होने लगा है, वहां पे कुछ काम होने लगा है, वहां पे कोई एक्शन जनरेट हो रहा है। ये वाली चीज जो है हम आगे जाकर के हमारा जब नर्वस टिश्यू हम, अ, या तो सीएनएस या फिर जब हम नर्व, नर्व मसल physiology पढ़ेंगे तब उसमें हम इसको कवर करेंगे। इसमें जो है पोलैरिटी जो है रिवर्स हो जाएगी, मतलब जैसे अभी प्लस बाहर है माइनस अंदर है, सो इसमें क्या होगा, माइनस बाहर आ जाएगा एंड प्लस अंदर चला जाएगा। ये होता है हमारा एक्शन पोटेंशियल। एंड फर्दर जो है यहाँ से एक्शन पोटेंशियल आगे अंदर की तरफ फ्लो करता है, अंदर की तरफ मूव करता है। ये होता है हमारा एक्शन पोटेंशियल। आगे जाकर के हम इसको डिस्कस करेंगे जरूर।
रेस्टिंग मैं बता रहा हूँ, मेरे यूनिवर्सिटी एग्जाम में जो है रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल पे 20 मार्क का क्वेश्चन लिखने, 20 मार्क का आंसर लिखने आ गया था एंड लोगों की हवा टाइट हो गई थी। बट मैंने जो हर जगह से पढ़ा हुआ तो मैंने अच्छा लिखा है, चार पाँच, पाँच छह पेज लिखा था आई गेस, मेरे को इतना याद है। सो, आगे हम बढ़ते हैं। तो रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल क्या होता है हमने समझ लिया, ठीक है। इसकी कुछ कुछ वैल्यूज होती है, एक पर्टिकुलर वैल्यू होती है किसी भी हमारे कोई मसल फाइबर है, नर्व है, उसके लिए हमारी एक पर्टिकुलर वैल्यू होती है। जैसे कि सिंगल Cardiac Muscle है अगर, तो उसमें हमारी वैल्यू होगी minus eighty five to minus ninety five milli volt. M M, M V क्या है, मिली वोल्ट है ये, क्लियर। साइनो एट्रियल नोड यानी एस ए नोड की क्या होती है रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल वैल्यू, वो होती है minus fifty five to minus sixty milli volts. And जो पुरकिंजे फाइबर्स होते हैं, पुरकिंजे फाइबर्स क्या होते हैं मैं अभी आपको बताऊंगा आगे, उनकी होती है minus ninety to minus hundred milli volt. ये वैल्यू आपको याद रखनी है, आप रख सकते हो। आपको ये डेटा जो है अपने पास रखना, कभी आपको एंड मोमेंट पे जब पढ़ना हो तो आप इसको एक बार देख के जा सकते हो। Duration of action potential in Cardiac Muscle is 250 to 350 millisecond या फिर 0.25 टू 0.35 सेकेंड हम बोलते हैं। इतना टाइम लगता है एक एक्शन पोटेंशियल को एक प्लेस से दूसरी प्लेस में मूव करने में। Clear. Action potential is a single Cardiac Muscle occurs in 5 phases. 5 phase होते हैं टोटल किसी एक्शन पोटेंशियल के हमारे Cardiac Muscle में। जो हमने ग्राफ देखा वो उसी फेजेस के बेसिस पे हम उसको अभी आगे जाकर के स्टडी करेंगे। क्लियर। पहला होता है हमारा इनिशियल डीपोलराइजेशन, जो हमने पीक देखी थी वो होती है हमारी इनिशियल डीपोलराइजेशन। फिर आता है हमारा इनिशियल रिपोलराइजेशन, जो पीक आई थी उसके बाद जब ग्राफ ड्रॉप करना शुरू करा था वो था हमारा इनिशियल रिपोलराइजेशन। मैं एक काम करता हूँ, ग्राफ यहाँ पे बना ही देता हूँ। ये है हमारी Cardiac Muscle की एक्साइटेबिलिटी का ग्राफ। सो यहाँ पे जो हम मैं जीरो फेज बता रहा हूँ, इनिशियल डीपोलराइजेशन, ये 0 1 2 3 मैंने गलती से नहीं, ये इसको कहते ही हम जीरो फेज है। सो दिस इज आर जीरो, दूसरा कलर ले लेता हूँ, this is 0, this is 1 2 3 and this is 4। 0 है हमारा इनिशियल डीपोलराइजेशन, फर्स्ट हमारा इनिशियल डीपोलराइजेशन होता है, सेकंड जो होता है हमारा प्लेटो फेज होता है यार, हम्म, सेकंड होता है हमारा प्लेटो फेज और फाइनल डीपोलराइजेशन, थर्ड है हमारा फाइनल रिपोलराइजेशन, जब फाइनली लास्ट में हमारा जो एक्साइटेबिलिटी है वो वापस से अपनी नॉर्मल, नॉर्मल स्टेज पे आने लगती है, जब एक्शन पोटेंशियल वापस रिटर्न करने लगता है, that is our final repolarization. And the fourth phase is our phase of restoration of membrane potential, यानी कि वापस से जो हमारा रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल था उस पे हमारी जो Cardiac Muscle है वापस से आ चुकी है, उसी चीज को हम बोलते हैं हमारा रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल या फिर हमारा fourth phase, phase of restoration of membrane potential. Clear? अभी इन सबको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे।
फर्स्ट फेज कौन सा था हमारा? इनिशियल डीपोलराइजेशन। जब हमने इंपल्स प्रोवाइड करा है, हमने कोई स्टिमुलस दिया है, तब जो आयंस का एक्सचेंज होने लगता है। मैंने बताया क्या कि पोलैरिटी जो होती है प्लस माइनस होती है रेस्टिंग मेम्ब्रेन की कंडीशन में, लेकिन जैसे ही मैं इसको इंपल्स प्रोवाइड करूंगा ये जो है रिवर्स हो जाएगी। ये क्या होगा, माइनस जो है बाहर की साइड आ जाएगा एंड प्लस जो है अंदर की साइड आ जाएगा। ये होता है हमारे आयन एक्सचेंज, एक्सचेंज के कारण। मेनली इसमें हमारे सोडियम आयन जो होते हैं वो रोल प्ले करते हैं। Clear? So membrane potential reaches threshold, rapid depolarization होता है वहां पे। वहां पे रैपिड डीपोलराइजेशन होगा क्योंकि एकदम से गेट्स खुलते हैं एंड सोडियम आयंस इन्फ्लक्स करने लगते हैं। इन्फ्लक्स से क्या मतलब होता है? अंदर आना। ये जैसे कि, अ, हम कॉल लगाते हैं किसी को, एक होता है इनकमिंग और एक होता है आउटगोइंग। सो इनकमिंग को हम बोल सकते हैं इन्फ्लक्स एंड आउटगोइंग को हम बोल सकते हैं इफ्लक्स। क्लियर? सो जैसे ही मैंने इंपल्स प्रोवाइड करा वैसे ही गेट्स ओपन होते हैं एंड जो सोडियम आयंस होते हैं वो बाहर की साइड ज्यादा प्रेजेंट होते हैं, उनका इन्फ्लक्स होने लगता है हमारी मेम्ब्रेन के अंदर। हमारी जो मेम्ब्रेन होती है उसके अंदर सोडियम आयंस आने लगते हैं। This is due to sudden increase the permeability of the membrane sodium ions due, which occurs due to opening of voltage gated sodium channels. Impulse के कारण ये वाले जो चैनल्स होते हैं वो ओपन होते हैं और सोडियम आयंस अंदर आने लगते हैं। Okay, sodium ions enter rapidly into the myocardial cells, अंदर आ गए। क्लियर? इनिशियल रिपोलराइजेशन, इसमें क्या होता है, जो हमारा डीपोलराइजेशन हो गया, यानी कि कौन सी फेज होगी हमारी, जीरो फेज। उसमें जीरो फेज कौन सी थी, ये वाली, जो ये वाली फेज थी कौन सी, जब हमारा ग्राफ एक पीक अटेन कर रहा था, ये है हमारा जीरो फेज। क्लियर? यही है जीरो फेज। अब नेक्स्ट जो है हमारा इनिशियल रिपोलराइजेशन, यानी कि हमारी फर्स्ट फेज। इसमें क्या होता है कि रिपोलराइज होने की कोशिश करती है हमारी जो, अ, मेम्ब्रेन होती है, मेम्ब्रेन जो है रिपोलराइज होने की कोशिश करती है। उसमें जो हमारे पोटेशियम आयंस होते हैं, पोटेशियम आयंस जो होते हैं वो अंदर की साइड प्रेजेंट होते हैं। अभी तो सर आपने बोला क्या कि पॉजिटिव तो बाहर है, नेगेटिव अंदर है। नहीं, मैंने ये बोला था क्या, मैंने ये बोला था कि पॉजिटिव बाहर की साइड ज्यादा है, ऐसा नहीं है कि अंदर की साइड पॉजिटिव आयंस बिल्कुल प्रेजेंट नहीं है, वहां पे भी हमारे पोटे-, पोटेशियम आयंस जो है अंदर की साइड प्रेजेंट है। जब हमारे सोडियम आयंस अंदर आ चुके हैं, उसके बाद जब एक पर्टिकुलर वैल्यू तक पहुंच गया है, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद सोडियम आयंस जो है बंद हो जाते हैं अपने आप ही। ठीक है, अब शुरू ये होता है कि हमारे जो अंदर पोटेशियम आयंस है बहुत ही ज्यादा प्रेजेंट है, बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव आने लगा है, तो हम जो है थोड़े से पोटेशियम आयंस को बोलते हैं कि तुम बाहर जाओ। यही फेज होता है हमारा कौन सा, इनिशियल रिपोलराइजेशन का फेज। क्लियर है? It occurs due to closure of sodium ions, sodium ions बंद होंगे, सोडियम आयन चैनल्स बंद होंगे and potassium channels also open and cause outflux. मैंने क्या बताया था, आउटगोइंग को क्या, आउटफ्लक्स, आउटफ्लक्स या फिर इसको हम बोलते हैं इफ्लक्स। इसी चीज को हम जो है इफ्लक्स भी बोलते हैं, कंफ्यूज मत करना, इसी चीज को हम इफ्लक्स भी कहते हैं। सो आउटफ्लक्स या इफ्लक्स होने के कारण जो है पोटेशियम आयंस बाहर जाते हैं, which causes initial repolarization. Repolarization यानी वो अपनी रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल की तरफ वापस जाने की कोशिश कर रहा है। क्लियर? अब नेक्स्ट हम देखते हैं हमारा प्लेटू फेज। हमारा प्लेटू फेज क्या था? जब हमारी जो लाइन है एकदम सीधी हो जाती, स्ट्रेट हो जाती थी, वो था हमारा प्लेटू फेज। ये क्यों होता है? प्लेटू फेज हमें देखने क्यों मिलता है? हमारा पोटेशियम आयंस तो सर क्योंकि बाहर जा रहा था तो उसको नीचे गिरना चाहिए था, ठीक है, लेकिन हमारा जो कैल्शियम आयंस प्रेजेंट होते हैं वो रिपोलराइजेशन को थोड़ा डिले कर देते हैं। कैसे? पोटेशियम आयंस इफ्लक्स हो रहे हैं, ठीक है, लेकिन कैल्शियम आयंस जो होते हैं, मेम्ब्रेन जो हमारी होती है, जो मेम्ब्रेन होती है वो कैल्शियम आयंस के लिए भी परमेबल हो जाती है एंड हमारे Cardiac Muscle के आसपास बहुत सारे कैल्शियम आयंस प्रेजेंट होते हैं। इस वजह से हमारी परमिएबिलिटी जो है वो इंक्रीज हो चुकी है कैल्शियम आयंस के लिए, लेकिन कैल्शियम आयंस जो है वो धीरे धीरे जो है इन्फ्लक्स करते हैं, वो हमारे मेम्ब्रेन के अंदर धीरे धीरे आते हैं। सो पोटेशियम आयंस क्या बाहर तो जा रहे हैं, पोटेशियम आयंस जो है बाहर जा रहे हैं, लेकिन कैल्शियम आयंस भी जो है धीरे धीरे अंदर आ रहे हैं। इस वजह से क्या होता है, कुछ ज्यादा हमें चेंज नहीं देखने मिलता जो हमारी एक्साइटेबिलिटी है उसके अंदर, और इसी वजह से हमें जो है प्लेटू फेज देखने मिलता है। क्या बोला? पोटेशियम आयंस बाहर जा रहे हैं, ठीक है, लेकिन मेम्ब्रेन जो है कैल्शियम आयंस के लिए भी परमेबल है, उस वजह से कैल्शियम आयंस जो है इन्फ्लक्स कर रहे हैं एंड पोटेशियम आयंस बाहर जा रहे हैं। सो, कुछ ज्यादा इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी में क्या है, डिफरेंस नहीं है, इस वजह से हमें प्लेटू फेज देखने मिलता है। Clear? Okay. This phase is due to the sustained increased permeability of the membrane to calcium ions. क्या होता है? स्लो कैल्शियम इन्फ्लक्स होता है, कैल्शियम आयंस धीरे धीरे एक एक करके अंदर आते हैं। Okay, efflux of potassium ions also plays an important role. हमारे पोटेशियम आयंस तो इफ्लक्स हो ही रहे हैं, लेकिन हमारे कैल्शियम आयंस जो है वो इन्फ्लक्स भी हो रहे हैं, उनका अंदर आना भी चल रहा है, इस वजह से हमें प्लेटू फेज देखने मिलता है। Phase of final repolarization, finally calcium ions के जो होते हैं गेट वो क्लोज हो जाते हैं एंड पोटेशियम आयंस जो है मूव आउट करते हैं हमारे मेम्ब्रेन के अंदर से, which causes final repolarization.
क्या बोला मैंने कि कैल्शियम आयंस के गेट जो है बंद हो चुके हैं एंड जो पोटेशियम आयंस के गेट थे वो ओपन है, which causes outflux of potassium ions rapidly, full-fledgedly to their full, fullest potential, which causes final repolarization. Why it is called final repolarization? Because we have seen a first phase of repolarization beforehand. Okay, हमने पहले से जो है एक repolarization देखा हुआ है, इसलिए अब इसको हम final repolarization बोल रहे हैं। Clear? Occurs due to closure of calcium channels and increased potassium efflux. Clear? Phase of restoration of membrane potential. Final जो है हमें वापस से रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल देखने मिलता है। That is our last fourth phase called phase of restoration of membrane potential. Sodium potassium pump comes into action and restores the membrane potential. Sodium potassium pump क्या होता है? सोडियम पोटेशियम पंप जो होता है हमारे मेम्ब्रेन्स में प्रेजेंट होता है, which causes outflux, which causes influx of 2 potassium ions and outflux of 3 sodium ions. क्या था कि सोडियम आयंस क्या बाहर की साइड ज्यादा थे एंड पोटेशियम आयंस अंदर की साइड ज्यादा थे, बट अंदर जो है नेगेटिविटी ही थी एंड बाहर जो है पॉजिटिव आयंस ज्यादा एक्यूमुलेट हुए रखे थे। वापस से हमें ये फेज लानी पड़ेगी, वरना क्या होगा, पोटेशियम बाहर ज्यादा एक्यूमुलेट हो जाएँगे एंड सोडियम अंदर। ऐसा हम नहीं छोड़ सकते, हमें जो नॉर्मल फिजियोलॉजिकल कंडीशन थी उसको रिस्टोर करना पड़ेगा। इसीलिए सोडियम पोटेशियम पंप जो है एक्ट करता है एंड 3 सोडियम आयंस अंदर से बाहर फेंकता है एंड 2 पोटेशियम आयंस बाहर से अंदर की साइड वो लाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि सोडियम का जो है साइज थोड़ा छोटा है as compare to potassium. So एक बार में यही हो पाता है कि 3 सोडियम बाहर एंड दो सो-, दो पोटेशियम अंदर। क्लियर? ये था हमारा phase of restoration of membrane potential and ये है हमारा excitability graph of cardiac muscle. Clear? क्या हुआ? जीरो फेज हमारा सोडियम पोटेशियम, सोडियम आयंस जो है इन्फ्लक्स करेंगे, अंदर आएँगे, फिर एक पीक अटेन होगी, उसके बाद एक इनिशियल रिपोलराइजेशन हमें यहाँ पे देखने मिल रहा है। क्यों? क्योंकि पोटेशियम का इफ्लक्स शुरू हो जाएगा, लेकिन इस चीज को डिले कौन करेगा? हमारा कैल्शियम आयन जो है इस चीज को डिले करेंगे। कैसे? थोड़ा आगे आ गए, थोड़ा पीछे चलते हैं। हाँ, कैल्शियम आयंस कैसे उसको डिले करेंगे? उस इन्फ्लक्स होकर के, ताकि जो एक इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है उसमें कोई डिफरेंस ना आए। क्लियर? एंड फाइनली जो है हमारा फाइनल रिपोलराइजेशन शुरू होगा, पोटेशियम आयंस बाहर जाने लगेंगे, कैल्शियम आयंस का इन्फ्लक्स रुक जाएगा उस वजह से, and finally sodium potassium pump act करेगा and the membrane potential, potential is restored, the membrane potential comes back to its resting membrane potential. ये है हमारा एक्साइटेबिलिटी, ये है हमारा एक्साइटेबिलिटी का graph of our cardiac muscle. Clear?
इसके आगे की प्रॉपर्टीज जो है हम अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। रिदमिसिटी क्या होती है उसको हम समझेंगे, कंडक्टिविटी क्या होती है उसको हम समझेंगे, एंड कॉन्ट्रैक्टिलिटी क्या होती है उस चीज को भी हम समझेंगे। क्यों? क्योंकि ये वाला लेक्चर थोड़ा बड़ा हो चुका है एंड बड़े लेक्चर्स किसी को पसंद नहीं है, इसलिए I like to cover this in the next chapter, in the next lecture. तो यार तुम अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। तुम्हारा अगर कोई डाउट रह जाता है तो मेरे को Instagram पे तुम पूछ सकते हो, उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Telegram को अगर तुम्हें ज्वाइन करना है, telegram channel को ज्वाइन करना है तो उसके लिए भी डिस्क्रिप्शन पे लिंक तुमको मिल जाएगी, वहां पे जाओ, सारे पीडीएफ नोट्स तुमको एकदम फ्री में वहां मिल रहे हैं और जितने भी अपडेट्स होते हैं तुमको दोनों जगह मिल जाएंगे, मेरे Instagram पे भी एंड Telegram पे भी, कि कौन से अगले चैप्टर आने वाले हैं और क्या टॉपिक हम कवर करने वाले हैं। सो, इसी के साथ आज का लेक्चर हम खत्म करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में।